Radhe Radhe, my math channel में आपका स्वागत है। आज के इस vedio में हम सीखेंगे linear partial differential equations with constant coefficient. तो इस vedio में हम इन, इन इक्वेशंस के फॉर्म्स के बारे में डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट vedios में हम solution सीखेंगे। ठीक है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है form of second order partial differential equation कि सेकेंड ऑर्डर की अगर ये partial differential equation हो तो वो कैसे दिखती है। तो देखिए, जैसे आपने ऑर्डिनरी differential equation सीखा था तो आपको याद होगा उसमें इस तरह के टर्म्स आते थे, जैसे कि d y by d x, है ना, या फिर सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव की टर्म, या वेरिएबल वाई एक्स, इस तरह के टर्म्स आते थे। तो ऑर्डिनरी differential equation में ऑर्डिनरी डेरिवेटिव होते हैं, है ना। वहाँ पे डिफरेंशिएशन किसका होता है, एक किसी वेरिएबल का दूसरे इंडिपेंडेंट वेरिएबल के रिस्पेक्ट में होता है। तो ये होते हैं हमारे ऑर्डिनरी डिफरेंशियल कोफिशिएंट्स या ordinary derivatives of y with respect to x. तो ऑर्डिनरी differential equation आपकी इस तरह की होती हैं जिसमें ऑर्डिनरी डेरिवेटिव्स या ऑर्डिनरी coefficient वाले जो टर्म्स हैं वो होते हैं। लेकिन अब बात आ रही है यहाँ पे partial differential equation की, तो ऑब्वियस है कि जब partial differential equation की बात होगी तो वहाँ पे क्या होंगे, पार्शियल डेरिवेटिव्स, है ना। तो पार्शियल डेरिवेटिव्स किसके, किसी एक वेरिएबल z के हैं यहाँ पे, किसके रेस्पेक्ट में, independent variable x and y के रेस्पेक्ट में। इंडिपेंडेंट वेरिएबल कोई भी हो सकते हैं, याद रखिएगा। जब भी आप पार्शियल की बात करते हैं, पार्शियल डिफरेंशिएशन की या partial differential equation की, वहाँ पर इंडिपेंडेंट वेरिएबल एक से ज़्यादा होते हैं। ऑर्डिनरी differential equation में क्या होता है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल सिर्फ एक ही रहता है। यही मेन डिफरेंस होता है दोनों में। ओके, तो पार्शियल में हम साइन जो है ऐसे डेल करके बनाते हैं ना, डेल, जैसे del z by del x, इस तरह से, है ना। तो यहाँ पे हम सेकंड ऑर्डर की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे कौन सी टर्म है, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव की, किसका, z with respect to x। ऐसे यहाँ पर है second order derivative of z with respect to y, फिर del two z over del x del y, फिर है del z over del x, यहाँ पे del z over del y और z। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो ऑर्डर है डेरिवेटिव का हाईएस्ट वो कितना है, सेकेंड है, तो सेकेंड ऑर्डर की है। दूसरा इसमें एक बात ध्यान देने की यह है कि ये जो कोफिशिएंट्स हैं a naught, a one, a two, a three, a four, a five ही लिए हैं मैंने, ये क्या है, सारे कांस्टेंट हैं, क्योंकि हम किसकी बात कर रहे हैं, लीनियर partial differential equation की विद constant coefficient. तो ये कैसे coefficient हो गए, कांस्टेंट हो गए, है ना। पार्शियल डिफरेंशियल हो ही गई कौन से ऑर्डर की, सेकेंड ऑर्डर की। अब यहाँ पे एक ऊपर वर्ड लीनियर भी लिखा था, तो ये लीनियर भी है। कैसे है, क्योंकि लीनियर का मतलब है यहाँ पे आपकी जो डेरिवेटिव्स हैं इनकी डिग्री वन होनी चाहिए, तो इनकी डिग्री वन है क्योंकि यहाँ पे होल पावर में कोई नंबर नहीं है ना, इसका मतलब यहाँ पे क्या है, वन। तो हर डेरिवेटिव की जो होल पावर है वो कितनी है, वन। तो डेरिवेटिव्स और जो डिपेंडेंट वेरिएबल यानी कि z, इसकी भी पावर क्या है यहाँ पे, वन। तो जब सबकी इनकी पावर वन होती है तो ये कैसी होती है, लीनियर। और साथ ही साथ एक और चीज़ हम चेक करते हैं लीनियर के लिए कि z और इसके डेरिवेटिव का प्रोडक्ट नहीं होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है ना। अगर इस इक्वेशन में हम यहाँ से मान लो इस प्लस को हटा दें या इंटू कर दें तो ये लीनियर नहीं रहेगी, ठीक है, ये नॉन लीनियर हो जाएगी।
तो अभी यहाँ पर क्या है, प्लस, ठीक है। तो कैसी है ये, सेकेंड ऑर्डर की Partial Differential Equation है और लीनियर है, ठीक है। और यहाँ पे विद constant coefficient क्यों है, मैंने बताया आपको, ये सारे coefficient कांस्टेंट हैं। और राइट साइड क्या है, कोई भी function of x and y, x and y क्यों लिया, बिकॉज इंडिपेंडेंट वेरिएबल यहाँ पे एक्स और वाई लिए गए हैं। मान लीजिए एक्स और टी होता तो यहाँ पे फंक्शन होता एक्स ऑफ टी का, ठीक है, एक्स एंड टी का फंक्शन होता। एक और बात, अब ये फंक्शन कोई भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, कांस्टेंट भी हो सकता है, या any function in terms of x and y हो सकता है, ठीक है। कांस्टेंट होने का क्या मतलब है, अगर वन है तो वन का मतलब क्या है, यहाँ पे एक्स की पावर जीरो है, वाई की पावर भी जीरो है, या एक्स प्लस एक्स की पावर जीरो प्लस वाई की पावर जीरो, कैसे भी मान लो, तो कांस्टेंट फंक्शंस भी आएंगे, या एक्स और वाई में से कोई भी एक भी है तो भी ठीक है, ओके। अच्छा, जैसे मैंने यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल्स भी लिए हैं आपके लिए कि ये जो इक्वेशन है this is also second order partial differential equation है ना, constant coefficient से यहाँ पे टू ले लिया है, और ये भी आपकी क्या है, Differential Equation है, Partial Differential Equation, लेकिन यहाँ पे ऑर्डर कितना है, थ्री, क्योंकि यहाँ पे जो डेरिवेटिव का ऑर्डर है वो कितना है, थ्री है, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम्पल्स हो गए। इस तरीके से ढेरों एग्जाम्पल आप खुद भी बना सकते हैं, ओके। अब देखिए ऑल्टरनेटिव फॉर्म मैंने क्यों कहा है, कई बार इक्वेशन आपको इस तरह से दे दी जाती है और कई बार डी और डी डैश के टर्म में दी जाती है, ठीक है, और नहीं भी दी जाए तो पी आई निकालने के लिए तो हमें डी और डी डैश में लिखना जरूरी होता है। अब ये डी और डी डैश क्या है वो मैं आपको बताती हूँ, लेकिन आपको याद होगा जब मैंने आपको ऑर्डिनरी Differential Equation में C F P I निकालना सिखाया था तो वहाँ पर भी हम इक्वेशन को डी के टर्म में कन्वर्ट करते थे, है ना। लेकिन यहाँ पे डी डैश क्यों आ गया, क्योंकि यहाँ पे जो डेरिवेटिव्स हैं वो वाई के रेस्पेक्ट में भी हैं हमारे पास, वहाँ पे सिर्फ एक्स के रेस्पेक्ट में थे तो हमने डी ले लिया था, वहाँ हमने डी क्या लिया था, डी अपॉन डी एक्स, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्योंकि पार्शियल डेरिवेटिव है तो पार्शियल लिया डेल अपॉन डेल एक्स, पर डेरिवेटिव वाई के रिस्पेक्ट में भी है तो एक हमने ले लिया डेल अपॉन डेल वाई, तो डी को नोटेशन दिया हमने किसके लिए, डेल अपॉन डेल एक्स के लिए, और डेल अपॉन डेल वाई इसको हम किससे डिनोट कर रहे हैं, डी डैश से, ठीक है। ये तीन लाइनें होती है नोटेशन के लिए। अच्छा, अब ऐसे ही अगर सेकंड ऑर्डर होता तो डी स्क्वायर आ जाएगा, है ना, वाई के रेस्पेक्ट में दो बार होगा तो डी डैश स्क्वायर आ जाएगा, एंड सो ऑन। तो हमारी कोई भी इक्वेशन जो होगी हम उसको डी और डी डैश के रिस्पेक्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा इक्वेशन वन बिकम्स, अगर यही वाली इक्वेशन है स्टैंडर्ड, अगर मैं इसको भी कन्वर्ट करूँ तो ये क्या बन गई, देखिए a naught as it is, ये एक्स के रेस्पेक्ट में टू टाइम्स डिफ्रेंसिएशन है तो ये क्या आ जाएगा डी स्क्वायर और जेड, ठीक है ना, जेड क्योंकि ये था ना इसीलिए। फिर यहाँ पे ए वन आ गया, फिर ये वाला जो टर्म है ये del two del y square, ये क्या बन गया डी डैश स्क्वायर और जेड एज इट इज, ठीक है। फिर ए टू, अब यहाँ पे एक्स के रेस्पेक्ट में जो था वो डी और वाई के रेस्पेक्ट में है वो डी डैश, तो क्या आ गया डी डी डैश और जेड। फिर यहाँ से ए थ्री, ये क्या बन गया डी जेड, है ना, क्योंकि डेल अपॉन डेल एक्स है डी और फिर जेड, तो डी जेड। सिमिलरली यहाँ से बना ए फोर डी डैश और z, a five z as it is आ गया equal to f x y, ठीक है। अब हमने क्या किया, जेड सब में से कॉमन ले लिया तो ये आ गया, ठीक है। तो आपके पास एक डी का फंक्शन आ गया, डी और डी डैश दोनों का, z equal to f x y. और ये जो स्टेप मैंने पहले ये लिखा फिर ये लिखा, जब आप सीख जाओगे ना तो आप इस स्टेप को, यानी कि जो मैंने z कॉमन लेके लिखा है इस वाले स्टेप से, आप इसको डायरेक्ट लिख सकते हो। ज़रूरी नहीं है आप इसे लिखो, आप इस वाले स्टेप को स्किप कर सकते हैं, डायरेक्टली आप ये लिख लीजिए, लिखते जाइए डेरिवेटिव को रिप्लेस करके डी और डी डैश से और सीधे बाहर z लिख दीजिए, ठीक है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल से बताऊं, जैसे हमारे पास ये इक्वेशन दे रखी है ना, this is P D E partial differential equation. तो अब मैंने इसको डी और डी डैश में लिखना था तो क्या किया, थ्री लिखा, या एक्स के रेस्पेक्ट में दो बार है तो डी स्क्वायर आ गया प्लस फोर, और यहाँ से क्या आया एक्स के रेस्पेक्ट में तो डी, वाई है तो यहाँ पे डी डैश प्लस फाइव, अब वाई के रेस्पेक्ट में दो बार डिफ्रेंसिएशन है तो डी डैश स्क्वायर और ब्रैकेट बंद करके बाहर आ गया जेड, क्योंकि सब में जेड था ना इसीलिए जेड आ गया, equal to x plus y as it is. आप इस जेड को लिखना भूलना नहीं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट वाले को देखें, इसमें क्या हो जाएगा, ये थ्री यहाँ पे x के रेस्पेक्ट में तीन बार है तो डी क्यूब हो गया प्लस फोर, वाई के रेस्पेक्ट में दो बार है तो डी डैश स्क्वायर आ गया प्लस फाइव, और यहाँ से मिल गया हमें डी और z को बाहर बिठा दिया और ये सिक्स, ठीक है। तो इजीली हमने इस इक्वेशन को लिख लिया in terms of d and d dash, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो भी हम Partial Differential Equation से डील कर रहे हैं उसमें हमें क्या मिलेगा, एक फंक्शन मिलेगा डी और डी डैश का, फिर उसके संग z होगा। अब मैंने z लिया है तो इसलिए यहाँ z लिखा है, हो सकता है वहाँ u हो, v हो, कोई और डिपेंडेंट वेरिएबल हो, ठीक है। तो आपको पता चल जाएगा इक्वेशन में जो लिखा होगा बस वही लिखना है। यहाँ z z था तो z लिखा है, है ना। तो इसका मतलब हमें एक फंक्शन मिलेगा d और d डैश का, इनटू में डिपेंडेंट वेरिएबल होगा, जैसे यहाँ पर z है, इक्वल टू क्या होगा f x कॉमा वाई, यानी कि जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होंगे अगर एक्स वाई हैं तो उनका फंक्शन होगा। तो हमारी इक्वेशन की फॉर्म इस तरह की है। जब हमने पहले Differential Equation पढ़ा था तो आपको शायद याद हो मैंने ऐसा लिखवाया था f d y equal to q x, कुछ ऐसा था। यहाँ पे d का फंक्शन मिलता था सिर्फ, y डिपेंडेंट वेरिएबल था और राइट साइड x का फंक्शन मिलता था, ठीक है। बट अब यहाँ पे कहानी थोड़ी सी बदल गई, d के संग d डैश भी आ गया, यहाँ अकेला फंक्शन था राइट साइड में पहले x का, तो अब यहाँ y भी आ गया इस फंक्शन में, ठीक है। तो y आ गया, इसीलिए यहाँ पे नया नोटेशन, नया हमने वेरिएबल z ले लिया था, ओके। तो ये डिफरेंस है। अच्छा, इसमें थोड़ी सी एक चीज़ और बताना चाहूँगी आपको कि ये जो phi d comma d dash वाला फंक्शन है हमारे पास, इसके दो टाइप होते हैं, एक homogeneous और एक Non-homogeneous. इसका क्या मतलब है homogeneous Non-homogeneous का? Homogeneous मतलब सेम सेम, क्या सेम हो रहा है, हर टर्म की डिग्री सेम हो रही है, या डेरिवेटिव की अगर उससे देखें तो डेरिवेटिव का ऑर्डर सेम हो रहा है। जैसे यहाँ पे देखिए डी स्क्वायर है ना, सेकेंड ऑर्डर हो गया ना, यहाँ पे कितना हो गया डी डी डैश है तो ऑर्डर टू हो गया, एक इसका एक इसका, और यहाँ पे ऑलरेडी टू है। तो हर टर्म का ऑर्डर अगर सेम है, डेरिवेटिव का ऑर्डर अगर हर टर्म में सेम है तो वो क्या हो जाएगा, homogeneous, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए थ्री है, यहाँ पे टोटल यहाँ पे इस टर्म में ऑर्डर कितना मिल गया, थ्री मिल गया, यहाँ पे भी थ्री है, तो ये क्या बन गया, homogeneous हो गया। लेकिन अगर सेम नहीं होता, जैसे यहाँ डी स्क्वायर है, डी डैश है, यहाँ वन है, तो यहाँ ऑर्डर टू है, यहाँ ऑर्डर वन है, यहाँ ऑर्डर जीरो हो गया।
है ना। इसमें देखें यहाँ ऑर्डर वन है, यहाँ वन है, लेकिन यहाँ जीरो हो गया, टू है, टू मतलब कांस्टेंट, तो ना यहाँ डी है ना डी डैश है, है ना। तो जब ऑर्डर हर टर्म का सेम नहीं हुआ, दो का सेम था तीसरे का नहीं है ना, तो ये क्या हो गया, Non-homogeneous, ठीक है। तो हर टर्म का ऑर्डर सेम है तो homogeneous, अगर नहीं है तो Non-homogeneous. ओके, ये बात याद रखिएगा क्योंकि इन्हीं कैटेगरी पर बेस्ड हम फिर C F निकालना सीखेंगे अलग अलग दोनों के लिए, वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं C F निकालना सिखाऊंगी। अब पहले एक बार देख लें यहाँ पे इसके बारे में, और solution जब निकालते हैं बिल्कुल वैसा ही है जैसे हमने ऑर्डिनरी differential equation में सीखा था, उसी का एक तरह से जनरलाइजेशन है। तो यहाँ पे कंप्लीट solution क्या होता है, अगर हमारी differential equation इस तरह से है जिसमें डिपेंडेंट वेरिएबल z है, तो z इक्वल टू हमें क्या मिलता है, C F plus P I, ठीक है। C F मतलब complementary fucntion, P I मतलब पर्टिकुलर इंटीग्रल। अब C F में क्या होता था हमारा, ये क्या होता है, it is complete solution of phi d d dash z equal to zero. Right side zero करके जो solution आता है वो कंप्लीट solution इसका जो मिलता है वो complementary fucntion होता है। आपको याद होगा जब पहले भी मैं ऑक्सिलरी इक्वेशन लिखवाती थी तो इक्वल टू जीरो करवाते थे हम, है ना, इसमें भी वही करेंगे हम। तो एक्चुअली ये इसका solution होता है, इसीलिए हम वहाँ जीरो करते हैं जब ऑक्सिलरी इक्वेशन निकाल के C F निकालते हैं। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही होगा, ठीक है। अच्छा, इट इन्वॉल्व्स आर्बिट्रेरी फंक्शंस। जब आपने पहले C F सीखा था तो उसमें C one, C two, C three constants आते थे, है ना, आर्बिट्रेरी कॉन्स्टेंट्स। लेकिन यहाँ आर्बिट्रेरी कॉन्स्टेंट्स ना आके यहाँ पे आएंगे आर्बिट्रेरी फंक्शंस। ओके, अब नंबर ऑफ आर्बिट्रेरी फंक्शंस क्या होंगे, ऑर्डर ऑफ differential equation. जैसे वहाँ पे मैंने आपको बताया था जित उतने ही कांस्टेंट आएंगे जितना differential equation का ऑर्डर होगा, तो यहाँ पर उतने ही फंक्शन आएंगे जितना कि ऑर्डर होगा differential equation का, ठीक है। सेकेंड ऑर्डर होगा तो दो आएंगे, थ्री थर्ड ऑर्डर होगा तो थ्री आएंगे, ठीक है। अब पर्टिकुलर इंटीग्रल क्या था, पर्टिकुलर इंटीग्रल इस पूरे का पर्टिकुलर solution होता है, है ना, उसमें कोई भी आर्बिट्रेरी फंक्शन नहीं होता, it contains no arbitrary function. जैसे पहले आपने पी आई निकालना सीखा था तो उसमें कोई कांस्टेंट नहीं आता था, सीधे फंक्शन मिलता था हमें, है ना, ऐसे यहाँ पे होगा। अच्छा, एफ एक्स वाई अगर जीरो है, यानी कि राइट साइड वाला पार्ट अगर जीरो है ये, तो पी आई कितना आ जाएगा, जीरो, ठीक है। ये आप पहले भी करते थे, तो जब पी आई जीरो हो जाता है तो वाई इक्वल टू वाई नहीं सॉरी जेड इक्वल टू क्या हो जाएगा, सीधे C F, है ना, क्योंकि जेड क्या होता है, C F plus P I, तो पी आई जीरो होने पे जेड क्या आ जाएगा, C F, ठीक है। तो ये इंट्रोडक्शन था partial differential equation के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम C F निकालना सीखेंगे homogeneous partial differential equation के लिए। Okay, take care, Radhe Radhe.